नमस्कार दोस्तों, श्री राधे। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Jyotish Panchang. मैं अंशुल त्रिपाठी, आपका ज्योतिषविद एवं वास्तु शास्त्री। मित्रों, माता-पिता चाहते हैं कि हमारे बच्चे का विवाह जल्दी तय हो जाए और उनका वैवाहिक जीवन भी बड़ा सुखी रहे। हर आदमी चाहता है कि मेरा विवाह जल्दी समय से हो भी जाए और साथ में कभी-कभी लोग अपने मन का भी विवाह चाहते हैं। ज्योतिष के अनुसार कुछ ऐसे योग होते हैं जो आपके मन के विवाह को नहीं होने देते, साथ में वैवाहिक जीवन में बंधने में भी विलंब करते हैं। बिना मन अर्थात घर के खोजे हुए विवाह में भी दिक्कत लाते हैं और विवाह होने के बाद दोनों के बीच में वैचारिक मतभेद भी ले आते हैं। क्या योग है जिस कारण से यह समस्या होती है और इसके क्या समाधान है, इसके बारे में हम आपसे इस वीडियो में बात करेंगे। एक योग होता है कुंडली में पुनर्फू योग। चंद्रमा और शनि जब कुंडली में साथ बैठे तो यह योग बनता है। चंद्रमा शनि के घर में और शनि चंद्रमा के घर में बैठे तब भी यह योग बनता है। चंद्रमा शनि को देखें, शनि चंद्रमा को देखें तब भी यह योग बनता है। वास्तव में मन का कारक चंद्रमा होता है और शनि संन्यास के कारक माने जाते हैं। शनि देव का वैवाहिक जीवन बड़ा रूखा था। संन्यास और विरक्ति के कारक शनि देव को माना जाता है। इस कारण से जब चंद्रमा और शनि एक दूसरे से योग बनाते हैं तो ऐसे लोगों का वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं जाता है। इसके अलावा उनकी विवाह में भी विलंब होता है। कारण क्या है? शनि विलंब का कारक माना जाता है। ज्योतिष में काल पुरुष के अनुसार सप्तम का दसम अर्थात चतुर्थ भाव होता है, जिसका स्वामी चंद्रमा होता है, और जब उसका संबंध शनि से हो जाता है तो शादी के कर्म को मंद कर देता है और यह मंद कर देने से स्थिति यह बनती है कि जातक के विवाह का कार्य सिद्ध समय से पहले नहीं हो पाता है। हमने कई बार देखा कि लोगों का विवाह 32 वर्ष के बाद हो पाता है। ऐसे तो 30 के बाद विवाह होने के चांसेज बढ़ जाते हैं जब शनि और चंद्रमा का योग बनता है, लेकिन कभी-कभी यह टाइम खींच के 36 वर्ष तक चला जाता है। इतना लंबा जाने के बाद माता-पिता स्वयं जातक का मन अंदर से अधीर और परेशान होने लगता है।
तो मित्रों, कहीं आपकी कुंडली में या आपके परिवार में किसी की कुंडली में चंद्रमा और शनि का संयोग तो नहीं बन रहा है, जो वैवाहिक जीवन को दूषित और परेशान तो नहीं कर रहा है। अगर कुंडली में चंद्रमा और शनि का संयोग बन रहा है तो क्या ऐसा करें जिससे आपके वैवाहिक जीवन में सफलता आए, विवाह जल्दी से पूर्ण हो और या विवाह के बाद जो कष्ट और पीड़ा है वो खत्म हो। चंद्रमा भगवान भोलेनाथ के सर पे निवास करते हैं, वहीं पर शनिदेव के गुरु भी भोलेनाथ हैं। जिनकी कुंडली में इस तरह का योग बन रहा है उन लोगों को चाहिए कि गन्ने के रस से भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करें। अभिषेक कब करें? कोशिश करें शिवरात्रि या सावन के पवित्र महीने में अगर आप अभिषेक करते हैं तो इसका फल कई गुना बढ़ जाता है। अगर प्रतिदिन की पूजा के अकॉर्डिंग आप कुछ करना चाहते हैं तो प्रतिदिन भगवान भोलेनाथ को दूध में थोड़ी सी शक्कर मिला के अभिषेक करें, तो इससे भी जो भी वैवाहिक समस्या होती है वह धीरे-धीरे समाप्त हो जाती है। शनि जब भी किसी ग्रह के साथ संबंध बनाता है तो उसकी स्पीड को थोड़ा सा मंद कर देता है। अतः कुंडली में और ग्रह योगों के नाते अगर विवाह में समस्या आ रही है तो बात अलग है, अगर केवल चंद्रमा और शनि के नाते आएगी तो इस उपचार से आपका कार्य सरलतम और आसानी से सिद्ध हो जाएगा। तो मित्रों, विवाह में विलंब हो, वैवाहिक जीवन सुखमय ना हो, विवाह में तमाम दिक्कतें हैं, तो आप भगवान भोलेनाथ का यह अभिषेक करें, देखेंगे ये समस्याएं धीरे-धीरे कम हो जाएंगी। आपको कुंडली दिखानी हो या वास्तु के बारे में जानकारी लेनी हो तो दिए नंबर पर फोन करके आप हमसे बातचीत कर सकते हैं। नमस्कार, श्री राधे।
उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो इसे लाइक करना ना भूलें। ज्योतिष और पंचांग से जुड़ी जानकारी हम आपके लिए लाते रहेंगे, तो आपके अपने YouTube चैनल Jyotish Panchang को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे।